वेलकम टो एस्टेडी 24 दोस्तो बिहार सरकार की तरफ से बहुत बड़ी घोसना की गई है मनरेगा जॉब कार्ड धारी को 25 सुरुपे की बेरोजगारी भत्ता दी जाएगी बहुत जल्द उनके खाते में डाला जाएगा तो जिन्होंने अभी तक अपना जॉब कार्ड नहीं बनवाया है वो बनवा लिजिएगा कैसे बनाना है इस वीडियो में बताऊँगा और मैं बता दू की गरामिन विकास वीभाग जो है बिहार की इसी के तरफ से ये गोसना की गई थी आप लोगों को पता होगा मनरेगा के अंतरगत जो है 100 दिन की रोजगार दिया जाता है इसमें जो है सरकार भी फल रहने के कारण लोकडाउन के कारण बहुत सारी परिसानियों के कारण जो है वो बंद रहने के कारण काम बंद रहने के कारण बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा तो पचीस सो रुपिय दिये जाएंगे बेरोजगारी भत्ता के रूप में तो चलिए कैसे जॉब कार्ट आपको बनवाना है अगर आपका जॉब कार्ट खो गया है कैसे डाउनलोड करना है यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हो और जो उनके पहले 2014 के पहले जिन्होंने जॉब कार्ट बनवाया है उनको तो फिर से बनाना पड़ेगा तो देखिए सबसे पहले मैं बता देता हूँ बनाना कैसे है और कैसे कहां कहां बनेगा और उसके बाद मैं लाश्ट में बता दूँगा कि अगर जिनका खो गया है जॉब कार्ड तो कैसे डाउनलोड बगएरा कर सकते हैं वो मैं आपको बता दूँगा ठीक है तो सबसे पहले देख लिजे ये पेपर में आया था महत्मा गांधी राष्टे गरामिन रोजगार गर यदि आपके परिवार के पास सक्रिय जॉब कार्ड है तो उसमें अपना नाम सीगर जोडवा ले यदि आपके परिवार के पास जॉब कार्ड नहीं है तो सीगर बनवा ले बिभिन राज्यों से लोट कर आए आपरवासी गरामिनों को जॉब कार्ड बनवाने पर मनरेगा अंतरगत रोजगार की सुबिदा भी दी जाएगी तो जो बाहर से आये हैं उनके पास काम नहीं है तो उनको काम भी दिया जाएगा और देखिये बरतमान में आइसोलेशन बार्ड या कुरेंटाइन सेंटर में भारती लोग भी परसासनिक नियमों का पालन करते हुए जोब कार्ड बनवाने है तो आवेदन दे सकते हैं देखियेगा जोब कार्ड प्राप्त करने की परकिर्या जोब कार्ड बनाने का आवेदन पर पत्र अपने ग्राम पंचायत से प्राप्त कर सकते हैं आवेदन मोखिक भी किया जा सकता है आवेदन के साथ निम्नलिकित कागजात गराम पंचायत में जमा करना होगा परिवार के सभी सदस्यों का फोटोग्राफ सभी सदस्यों के बैंक खाते का बीवरन और आधार संख्या देना होगा और आवेदन के पंदर दिनों के भीतर जॉब कार्ड उपलब्द करवा दिया जाएगा ये ग्रामिन विकास विभाग द्वारा जनीत में जारी कहा गया है और देखे और क्या दिया गया है और देखे अगर आपको काम चाहिए काम मांगना हो तो देखे कैसे मांगेगा मन्रेका के दाथ कारे मांगने की परकिरिया क्या है कारे की मांग ब्यक्ति परिवार की तरफ से अपने ग्राम पंचायत में की जा सकती है और सादे कागज पर आथवा मौकिक रूप से भी आवेदन किया जा सकता है आवेदन को निम्रेली के सुचनाए उपलब्द करवानी होगी कारे करने के इच्छुक व्यक्ति का नाम जॉब कार्ड संख्या कारे की अबधी कितने दिनों का आपको काम की जरुरत है वो बताना होगा आवेदक किस्तिती से कारे करने का इच्छुक है ये बताना होगा कारे की मांग है तो आवेदन करने के 15 दिनों के भीतर आवेदक को कारे उपलब्द करवाया जाएगा नहीं मिलेगा तो फिर इसका भी पैसा आपको दिया जाएगा ठीक है तो पचीस सो के अलावा इसका भी पैसा आपको अगर मिल सकता है अगर आपको काम नहीं दिया गया तो ठीक है अब देखते हैं चलिए दिखाता हूँ कि अगर आपका जॉब कार्ड खो गया है तो कैसे मिलेगा हलाके देखिए आप इस दुरभास संख्या यानि टेलिफोन नंबर से भी सारी जहनकारिया प्राप्त कर सकते हैं नंबर दिया गया है तो नोट कर लिजेगा मैं इसे थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ ताकि नोट कर लें आप लोग अपना अपना नंबर ये नंबर नोट करिएगा तो आपको सारी जानकारिया उपलब्ध करवा दी जाएंगी ठीक है बाकी अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे अगर खो गया है लेकिन हाँ 2014 के बाद वाले ही डाउनलोड करिएगा 2014 के पहले बाला डाउनलोड नहीं होगा देखिए आपको इस website को open करना है नोट कर लिजएगा अलाके मैंने वीडियो के description में भी इसका लिंक दे दिया है इस इसे देखिए नोट कर लिजए या फिर वीडियो के description में भी link दिया हूँ बहू ऐसे ही type करना है ठीक है और इसको open कर करने के बाद इस तरह का आपको कुलेगा ठीक है तो यहाँ पे आपको दिखाइद देगा देखिए आपका राज तो राज सेलेक्ट कर लेना है यह रहा चलिए सेलेक्ट करते हैं उसके बाद ज holyला चैन करना होगा डेखिए यहाँ самой आपको आपका जिला दिखाई देगा कोई भी जो आपका जिला है उसे सेलेक्ट कर लिजे चलिए मैं एक जिला सेलेक्ट कर लेता हूँ कोई भी चलिए ये सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद आपको कोई भी जो आपका ब्लॉक है उसे सेलेक्ट करना होगा यहाँ पर ब्लॉक दिया गया होगा और ब्लॉक जो आपका है वो सेलेक्ट कर लेंगे सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद आपको पंचायत सेलेक्ट करना है ठीक है आपका पंचायत कौन सा है वो सेलेक्ट करना है उसके बाद देखिए यह चलिए कोई भी select कर लीजिए जो आपका है उसे ही select करिएगा उसके बाद देखिए यहाँ पे और क्या दिया गया है अब देखिए यहाँ पे नीचे आपको दिखाई देगा देखिए यह जो रहा job card not in use और यहाँ पे देख रहे हैं दूसरे नमबर पे print issued job card जिनका खो गया है या किसी कारण बस से खराब हो गया job card तो उसे फिर से print कर सकते हैं यहाँ पे click करके चलिए मैं click करता हूँ देखिएगा यह click कर दिया है मैंने click करने के बाद आप select करिएगा individual में यहाँ पर आपको individual दिखाई दे रहा होगा individual में किलिक करें किलिक करने के बाद यहाँ पर आपको village आपका जो गाउं है उसे select करना होगा देखिए यहाँ पर जो भी आपका गाउं है उसे select कर लिजेगा चलिए मैं कोई भी एक select कर देता हूँ यह मैंने select कर दिया अब देखिए यहाँ पे आपको name select करना है ठीक है किसका job card है यहाँ पे अगर आपका नाम होगा तो इसमें दिखाए देगा और आपका जो भी नाम है उसे select करें ठीक है और अपना download कर सकते हैं तो इसमें तो मेरा किसी का नहीं है कोई भी जान पहचान का नहीं है जिसे मैं download कर सकूँ तो आगे आप लोग को खुद करना होगा किसी भी नाम को एक download डाल दीजे जैसे कि इसे मैंने डाल दिया है और उसके बाद print कर लेना है यहाँ से देख सकते हैं select कर लीजे किस type का आपको चाहिए देखे तीन type का job card दिखाया जाएगा कोई भी एक select करके इसको या इसको या इसको select करके यहाँ पे click करके print करवा लेना है ठीक है तो आपका job card print हो जाएगा तो दोस्तो वीडियो कैसा लगा जरूर बताएगा और comment करके जरूर बताएगा और वीडियो को like कर दिजे और link मैंने दे दिया है directly आप खोल सकते हैं website को तो चलिए मैं मिलूँगा next वीडियो में तब तक के लिए बाई जेहिंद